Hey guys, what's up? I hope you are doing well. I am Prithvi. So today we will discussing about Cabinet Mission 1946. तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Cabinet Mission पर डिस्कशन करने से पहले थोड़ा ब्रिटेन के बारे में जान लेते हैं, ब्रिटेन की सरकार के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि आपको पता है कि भारत ब्रिटेन का उपनिवेश हुआ करता था। तो ब्रिटेन में जैसी सरकार होगी भारत के हालात भी वैसे ही होंगे, तो इसलिए ब्रिटेन के बारे में जानना ज़रूरी है, ब्रिटेन की सरकार के बारे में जानना ज़रूरी है। तो जब Cabinet Mission भारत भेजा गया तो उस समय ब्रिटेन में बहुत कुछ बदल चुका था। आपको पता है कि सेकंड वर्ल्ड वार जो है वो सेकंड सितंबर नाइनटीन 1945 को समाप्त हो गई थी और ब्रिटेन में इलेक्शन भी हो गए थे और ब्रिटेन में इलेक्शन जो है वो कंजर्वेटिव पार्टी हार गई थी, लेबर पार्टी जीत गई थी। और लेबर पार्टी का जो चेहरा था या ब्रिटेन का जो प्रधानमंत्री बना वो बना क्लीमेंट एटली। और क्लीमेंट एटली या मैं कहूँ लेबर पार्टी जो है वो जल्द से जल्द भारत की सत्ता भारतीयों को सौंप देना चाहती थी, या डायरेक्ट बोलें कि भारत को स्वतंत्र करना चाहती थी। तो इसलिए जो है Cabinet Mission का गठन जो है क्लीमेंट एटली के द्वारा किया गया और इसके लिए सरकार ने तीन सदस्यों को चुना। पहले थे स्टैफोर्ड क्रिप्स, ये उस समय व्यापार बोर्ड का के अध्यक्ष थे और आपको पता है कि स्टैफोर्ड क्रिप्स पहले भी भारत आ चुके थे क्रिप्स मिशन को लेकर, इसलिए जो है इन्होंने स्टैफोर्ड क्रिप्स को जो है इसमें ऐड किया क्योंकि उनको पहले अनुभव था, क्योंकि ये पहले भारत में आ चुके थे। और जो दूसरे सदस्य थे वे थे A V Alexander. A V Alexander उस समय फर्स्ट लॉर्ड ऑफ एडमिरलिटी थे। और तीसरे जो सदस्य थे वो थे पैथी पैथिक लॉरेंस, और यही इस मिशन के अध्यक्ष थे। पैथिक लॉरेंस जो है उसमें भारत के सचिव थे। और इसको जो है Cabinet Mission इसलिए कहा गया क्योंकि ये जो तीनों शख्स जो आपको दिख रहे हैं ये तीनों जो है उस समय ब्रिटेन की पार्लियामेंट के कैबिनेट के मंत्री थे। ओके, अगर ये कैबिनेट के मंत्री ना होते तो शायद Cabinet Mission इसका नाम नहीं होता। तो एटली ने इनके साथ डिस्कशन किया कि आप भारत जाइए और वहाँ पर किसी भी तरह कुछ भी करके जो है वहाँ पर संविधान को बनाने में भारतीयों की हेल्प करिए, सरकार बनाने के लिए भारतीयों की हेल्प करिए और जल्द से जल्द जल्द से जल्द जितनी जल्दी हो सके जो है भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित हस्तांतरित कर दीजिए, मतलब भारतीयों के हाथ में जो है भारत को छोड़कर वापस आ जाइए, अब हमें जो है भारत में कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो ये तीनों जो है फिर भारत आते हैं और भारत में पहुंचते हैं चौबीस मार्च चौबीस मार्च 1946 को Cabinet Mission भारत पहुंचता है, दिल्ली में पहुंचता है।
और जो Cabinet Mission था, जिस जैसे कि मैंने आपसे कहा कि Cabinet Mission का जो मेन मोटो था वो था कि भारत में अंतरिम सरकार का गठन करना, भारत में संविधान निर्माण कर करवाना, संविधान निर्माण हेतु योजनाएं बनाना, प्लानिंग करना। तो जब Cabinet Mission भारत पहुंचता है तो ये भारत की पॉलिटिकल पार्टियां, मतलब उसमें दो मेन थी, कांग्रेस और मुस्लिम लीग, तो उनके साथ बैठकर जो है डिस्कशन करते हैं। और डिस्कशन तीन वीक चलता है, तीन सप्ताह, तीन सप्ताह चलता है। और आपको पता है कांग्रेस और मुस्लिम लीग की उस टाइम जो है वो विचार नहीं मिलते थे। मुस्लिम जो है वो पाकिस्तान की मांग कर रहा था, वहीं पर कांग्रेस जो है भारत के विभाजन को जो है वो सहन नहीं करना चाहता था, मतलब भारत का विभाजन नहीं चाहता था। तो इससे क्या होता है कि दोनों के बीच में जो है वो बहस चल पड़ती थी। तो क्या होता है कि सीधा बोला जाए कि जो पॉलिटिकल डेडलॉक था वो ख़त्म नहीं हुआ। तो फाइनली फिर Cabinet Mission ने डिसीजन लिया कि हम कुछ प्रपोजल बनाते हैं और उसको आपके सामने रखेंगे और आप जो है उस पर डिस्कस करिएगा और उसको अगर कुछ भी उसमें चेंजेस करने हैं तो आप बताइएगा, ठीक है। तो फिर क्या होता है कि 16 मई 1946 को, 16 मई 1946 को जो है Cabinet Mission अपना प्रपोजल रख देता है। और इसमें Cabinet Mission ने जो मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की जो मांग थी ना उसे अस्वीकार कर दिया, उसे मतलब मानने से मना कर दिया। और इन्होंने कोशिश की कि भारत को जो विभाजित ना किया जाए। और इन्होंने कहा कि भारत एक संघ होगा, जैसा कि आज आप देखते हो कि भारत राज्यों का संघ है, तो यही सेम यही सीन उस टाइम था कि भारत को जो है एक संघ बनाने की कोशिश की गई Cabinet Mission के द्वारा, जिसमें British प्रांत या आप कहें भारतीय प्रांत और देसी रियासतें प्रिंसली स्टेट जो है वो शामिल होगी, ओके। और संविधान सभाओं का गठन, मतलब जो संविधान सभा जो संविधान बनाएगी उसके लिए एक जो सभा होगी, ओके, उसका गठन जो है जो प्रांतीय विधानसभाएं हैं तथा जो देसीय रियासतें हैं, जो प्रिंसली स्टेट हैं, उनके प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। मतलब ये कहने का सीधा सा ये है कि जो संविधान सभा का गठन होगा उसके जो सदस्य होंगे, ठीक है, वो इनडायरेक्टली मतलब प्रत्यक्ष रूप से ना चुनकर अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाएंगे। और चुने किसके द्वारा जाएंगे, तो जो प्रांतीय विधानसभा हैं, ठीक है, और जो देसी रियासतें जो प्रिंसली स्टेट हैं, ठीक है, उनके प्रतिनिधियों के द्वारा चुनी जाएगी। सब कुछ छोड़ो, सीधा सा एग्जाम्पल है कि हमारे राष्ट्रपति, ठीक है, हमारे राष्ट्रपति को हम नहीं चुनते, हमारे राष्ट्रपति को हमारी पार्लियामेंट और जो राज्य की विधानसभाएं हैं, ठीक है, वो चुनती हैं, ठीक है। तो सेम यही सीन था उस समय विधानसभा का, विधानसभा के सदस्यों को चुनने का। और इसमें जो प्रोविंशियल स्टेट है हमारे, जो भारतीय प्रांत हैं, उनको तीन भागों में डिवाइड किया गया, मतलब अलग अलग ग्रुप बना दिए गए सारे। जैसे कि ग्रुप ए में रखा गया मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत, इसको सेंट्रल प्रोविंस कहते थे, संयुक्त प्रांत या यूनियन प्रोविंस, बिहार और उड़ीसा, इन्हें रखा गया ग्रुप ए या समूह ए या सेक्शन ए, आप जो भी कहो। और सेक्शन बी या ग्रुप वी या समूह वी बी या समूह ख में जो है वो पंजाब, उत्तर प्रदेश, सॉरी पंजाब यू पंजाब उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत सिंध और यहाँ पर आएगा आपका बलूचिस्तान, ठीक है। इनको रखा गया समूह ख या सेक्शन वी या ग्रुप वी में, और समूह ग या ग्रुप सी या सेक्शन सी में रखा गया बंगाल और असम को। और इसे तीन त्रिस्तरीय विभाजन, मतलब इसे तीन भागों में डिवाइड किया गया। कैसे देखो, क्या था कि सबसे ऊपर क्या था, यूनियन मतलब सेंटर था, उसके नीचे था प्रांत, प्रांतीय विधानमंडल जो थे, प्रांतीय विधानसभाएं थी, ठीक है। उसके नीचे फिर आ गई ये ग्रुप, ये समूह, ठीक है। तो ये तीन भागों में डिवाइडेड थी। जिस तरह आज आप भी देखते हो हमारे यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके नीचे स्टेट गवर्नमेंट है, उसके नीचे लोकल गवर्नेंस है जैसे पंचायत राज वगैरह। तो सेम यही उस टाइम जो है विभाजन किया गया था। आप यहाँ पर देखिए जो ग्रुप ए है, ग्रुप ए में यहाँ पर गलत दिया है, ठीक है, इसको मत देखना। यहाँ देखो ग्रुप ए में क्या है कि मद्रास था, बॉम्बे था, सेंट्रल प्रोविंस था, यूनाइटेड प्रोविंस मतलब जो संयुक्त प्रांत आज का जो उत्तर प्रदेश है, और जो सेंट्रल प्रोविंस या मध्य प्रांत जो आज का मध्य प्रदेश है, ठीक है, और बिहार, ये जो है ग्रुप ए में ऐड किए गए, जो रेड कलर में आपको दिख रहा दिख रहा है। और ग्रुप बी में रखा गया Punjab, north east frontier province और सिंध, बलूचिस्तान, इसे ग्रुप बी में रखा गया। ग्रुप सी में ग्रुप सी में बंगाल और असम को रखा गया। तो इस तरह तीन ग्रुप बनाए गए थे। और सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या थी कि इसमें जो Cabinet Mission ने जो प्लान रखा, जो प्रपोजल रखा, तो इसमें उन्होंने मेंशन किया था कि जो भी ग्रुप हैं, जो भी समूह है ए बी सी डी, ठीक है, तीन ग्रुप हैं, तो ये जो इसमें प्रांत हैं या इसमें जो प्रांत है ये सभी जो है अपने लिए सबसे पहले संविधान बनाएंगे। जैसे मद्रास जो है अपने लिए संविधान बनाएगा, बम्बई अपने लिए संविधान बनाएगा, उड़ीसा अपने लिए, वहीं ग्रुप ख में जो है पंजाब अपने लिए संविधान बनाएगा, सिंध अपने लिए संविधान बनाएगा, और ग्रुप ग में बंगाल, असम, सभी जो है अलग अलग से संविधान बनाएंगे। और उसके बाद जो है ये सभी अपने अपने ग्रुप के लिए संविधान बनाएंगे, मतलब पहले ये अपने अपने लिए बनाएंगे, उसके बाद ये सभी ग्रुप जो है अपने समूह के लिए संविधान बनाएंगे। जैसे कि ग्रुप ए के जो जितने भी प्रांत हैं या जितने भी जो इसमें प्रोविज़न प्रोविंशियल ऐड किए गए हैं, उस वो जो है ग्रुप ए या ग्रुप समूह क के लिए संविधान बनाएंगे, और ख के जो जितने भी प्रांत हैं वो ग्रुप समूह ख के लिए संविधान बनाएंगे, और ग के ग के लिए। और उसके बाद सभी समूह जो है मिलकर भारत के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, ठीक है। मतलब क्या है कि जैसा कि आप यूएसए में देखते हो कि यूएसए की प्रत्येक स्टेट का अपना कॉन्स्टिट्यूशन है और यूएसए का अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, तो सेम यही सीन था भारत में। Cabinet Mission के द्वारा यही जो है भारत में अप्लाई किया जा रहा था कि सभी जो प्रांत हैं अपने अपने लिए संविधान बनाएंगे, उसके बाद जो है वो अपने ग्रुप के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, उसके बाद जो है वो भारत के लिए जो है वो संविधान बनाएंगे। और इसमें जो है इन्होंने प्रोविज़न ऐड किया था कि जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो प्रांतों में निहित होगी, मतलब इन्होंने सेंटर को कम पावर प्रदान की थी एज कंपैरिजन टू प्रांतों के, ठीक है। मतलब जो सेंटर है हमारा, ठीक है, उसके पास कम शक्तियां थी और जो हमारे प्रांत थे उनके पास ज़्यादा शक्तियां थी। तो जो अवशिष्ट शक्तियां आप जानते होंगे कि जैसे कि आज भी आप देखते हो कोई सेकंड सॉरी सेंट्रल सूची, राज्य सूची, मतलब अलग अलग हैं। जैसे कि पुलिस जो है वो राज्य सूची का विषय है और सेंट्रल सूची में अलग अलग चीज़ें आती हैं। मतलब जो राज्य और केंद्रीय सूची से बाहर की जो चीज़ें होती है उसे हम मतलब केंद्र सूची, समवर्ती सूची भी है एक, ठीक है। केंद्रीय सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची से बाहर जो भी मैटर होंगे उसे हम अवशिष्ट शक्तियाँ या करने कहेंगे या अवशिष्ट मैटर कहेंगे, ठीक है। तो अवशिष्ट शक्तियाँ जो है आज के टाइम हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, जबकि उस टाइम जो है वो प्रांतों के पास दी गई थी। और संविधान सभा के लिए जो जनसंख्या निश्चित की गई वो 389 की गई, मतलब 390 जो सदस्य होंगे वो संविधान सभा में के लिए चुने जाएंगे। और जिसमें और जिसमें जो है भारतीय प्रांतों से या British प्रांत या भारतीय प्रांत आप जो भी कहें, भारतीय प्रांतों से दो सौ बानवे सदस्य, इंडियन प्रोविंशियल से दो सौ बानवे सदस्य और देसी रियासतों से 93 तिरानवे सदस्य और मुख्य आयुक्त प्रांतों से चार सदस्य चुने जाएंगे। और इनके सदस्य जो है एक पॉपुलेशन के आधार पर, वैसे तो कहा गया है कि 10 लाख पर एक सीट चुनी, 10 लाख पर एक सदस्य जो वो चुना जाएगा, ठीक है। तो अब कैबिनेट ने जो है या Cabinet Mission जो है ये प्रपोजल मोहम्मद अली जिन्ना या मुस्लिम लीग के सा-, सामने रखा और सभी सोच रहे थे कि मुस्लिम लीग जो है इसे रिजेक्ट कर देगी, क्योंकि मुस्लिम लीग जो है वो पाकिस्तान की मांग कर रही थी और Cabinet Mission में पाकिस्तान को रिजेक्ट कर दिया गया था। बट सडनली जो है, अ, मोहम्मद अली जिन्ना का जो है जवाब आता है कि हम जो है कैबिनेट Cabinet Mission को एक्सेप्ट करते हैं। और सभी जो है वो शौक में थे कि मोहम्मद अली जिन्ना ने इसको कैसे एक्सेप्ट कर लिया, क्योंकि इसमें जो है भारत विभाजन की बात जो है वो नहीं की गई, भारत को विभाजित करना नहीं किया जाएगा। तो इसके पीछे रीज़न पता क्या था? यहाँ पर देखोगे कि जो ग्रुप में डिवाइड किए गए थे हमारे प्रांत, तो यहाँ पर देखो कि जो पाकिस्तान विभाजित होने वाला था तो उसमें क्या था कि आधा पंजाब जो है वो पाकिस्तान में जाता, आधा भारत में रहता।
आधा वेस्ट बंगाल भारत में जा, सॉरी वेस्ट बंगाल नहीं, आधा बांग्लादेश, बांग्ला जो देश है आज का वो आधा भारत में होता, आधा पाकिस्तान में जाता। बट जो Cabinet Mission के द्वारा जो ग्रुपिंग की गई थी उसमें क्या था कि जो ग्रुप ये जो ग्रीन वाला आपको दिख रहा है, Sindh, Balochistan, Punjab, north west frontier हो गया, ठीक है, ये मुस्लिम बहुल क्षेत्र प्रांत थे। वहीं पर पूरा का पूरा बंगाल, असम जो है ये भी मुस्लिम बहुल था। बाकी ग्रुप ए में जो जितने भी आपको रेड कलर में दिख रहा है ना, ये के ये सारा जो है वो हिंदू बहुल था। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने सोचा कि यार मैं पाकिस्तान की मांग कर रहा था तो कम एरिया जो है हमें दिया जा रहा था, बट Cabinet Mission को अगर हम एक्सेप्ट करते हैं तो एक बहुत बड़ा हिस्सा, मतलब लगभग भारत के बराबर ही हिस्सा जो है हमें एज ए पाकिस्तान के रूप में मिल सकता है। उन्होंने सोचा कि ठीक है हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और चार पाँच साल के बाद जो है जैसे तैसे जो है अपनी पकड़ जो है वेस्ट में, सॉरी बंगाल, असम में बना लेंगे और पाकिस्तान सिंध वैसे भी हमारे अंडर में होगा, तो फिर एक बहुत बड़ा पाकिस्तान बनेगा। तो उनकी पूरी प्लानिंग ये थी। उसके बाद प्रपोजल जाता है कांग्रेस के पास। तो कांग्रेस कहता है कि हम इसको एक्सेप्ट कर लेंगे बट इसमें कुछ चेंजेस चाहिए हमें, क्योंकि कांग्रेस ने कहा कि या महात्मा गांधी या कांग्रेस आप जो भी कहो कि इन्होंने कहा कि जो Cabinet Mission है उसने बहुत बड़ी चेंजेस लाया हुआ है, ठीक है। पहली बात तो ये कि इसने भारत को जो स्वतंत्र करने की बात की है और इसने जो भारत में संविधान बनाने की बात की है, अंतरिम सरकार को गठित करने की बात की है, और सबसे बड़ी बात कि इसमें जो है वो सांप्रदायिक इलेक्शन, मतलब जो कहते हैं ना कि मुस्लिम मुस्लिम को चुनेगा, सिख सिख को चुनेगा, ठीक है, उस चीज़ को जो है अवॉइड कर दिया गया था कि कोई जो है किसी को भी चुन सकता है। तो ये इसकी सबसे बड़ी खासियत थी। लेकिन कांग्रेस ने यहाँ पर कुछ चेंजेस करने के लिए कहा, वो इन ग्रुप्स में कि जो group A, group B, group C जो बनाए गए हैं ना, तो ये जो है वो परमानेंट नहीं होने चाहिए, टेम्परेरी रखे जाए कि कोई भी ग्रुप जो है किसी भी समय किसी दूसरे ग्रुप में जा सकता है। फॉर एग्जांपल के लिए कि अगर मद्रास जो है, मद्रास ग्रुप या समूह का का सदस्य है, ठीक है, अगर वो पाँच साल के बाद या कुछ टाइम के बाद ग्रुप ख में जाना चाहे तो वो उसमें जा सकता है। अगर पंजाब जो है कुछ टाइम बाद जो है ग्रुप क में या ग्रुप ए में जाना चाहे तो वो उसमें जा सकता है। मतलब ये टेम्परेरी होंगे कि उनको जो है ग्रुप ए, ग्रुप बी या ग्रुप सी में रखा गया, वो जो है किसी भी ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। तो जब Cabinet Mission के जो लीडर थे इन्होंने आपस में डिस्कस किया तो उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया और इन्होंने कुछ चीज़ें इसमें ऐड की। इन्होंने कहा कि कोई भी प्रांत जो है दूसरे ग्रुप में ऐड हो सकता है पाँच साल के बाद। जैसे आज की हमारी सरकार चुनी जाती है ना, और हमारी सरकार पाँच साल बाद जो है वो बदल जाती है, सेम यही सीन जो है इसमें रखा गया है कि कोई भी ग्रुप का अगर प्रांत है, जैसे कि मद्रास है, अगर ये चाहे कि ग्रुप क से ख में जाना तो आने वाले पाँच साल के बाद जो है वो ग्रुप ख में ऐड हो सकता है। और इसमें एक चीज़ और भी ऐड की गई कि कोई भी प्रांत, ठीक है, कोई भी प्रांत जो है दस साल के बाद जो है संविधान में संशोधन के लिए बात कर सकता है कि संविधान में कुछ संशोधन किए जाने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है इसमें ऐड की जाती है। और जब ये बात मोहम्मद अली जिन्ना को मालूम पड़ती है तो मोहम्मद अली जिन्ना कैबिनेट मंत्रियों के सामने जाते हैं और कहते हैं कि यार गजब बेइज्जती है, कभी आपने कहा कि कैबिनेट के सॉरी जो ग्रुप हैं, ठीक है, वो जो है वो अलग अलग डिवाइडेड हैं और अब आप कह रहे हैं कि वो टेम्परेरी है, वो कहीं भी जा सकते हैं। तो Cabinet Mission ने कहा कि यस it's a necessary, मतलब ये चीज़ ज़रूरी थी। तो फिर क्या कहते हैं कि मोहम्मद अली जिन्ना नाराज़ हो जाते हैं और वो Cabinet Mission को जो है एक्सेप्ट नहीं करते हैं, वो इसे रिजेक्ट कर देते हैं। बट कांग्रेस ने जो है इसे एक्सेप्ट कर लिया था। कांग्रेस ने अगस्त 1946 को इसे स्वीकार कर लिया और सीधे ही जो है फिर इनको जो अंतरिम सरकार बनाने का अधिकार मिल गया, अंतरिम सरकार गठित करने की जो है परमिशन इन्हें मिल गई। और फिर जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अंतरिम सरकार का गठन किया जाता है और अलग अलग डिपार्टमेंट जो है वो सभी मंत्रियों में बांट दिए जाते हैं जो इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे लिए। तो फिर क्या होता है कि जैसे ही ये प्रपोजल एक्सेप्ट होता है, सरकार बनती है और कुछ मुद्दे डिस्कस होना शुरू हो जाते हैं, तो वहीं पर आपको क्या लगता है कि मुस्लिम लीग चुप बैठती? तो होता है कि जैसे ही ये सब कुछ होने लगता है कि मतलब Cabinet Mission जो है एक्सेप्ट कर लिया जाता है, सरकार बन जाती है, तो उसके बाद जो है जो मुस्लिम लीग है, ठीक है, वो जो है साइड से जो दंगे फैलाना शुरू कर देती है। मतलब भारत में सांप्रदायिक दंगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं और बहुत ही ह्यूज लेवल पर स्टार्ट हो जाते हैं, बहुत सारे लोगों की जान चली जाती है। तो ये सारा सीन जो है वो उसके बाद होता है। और जो हमारे जवाहरलाल नेहरू वगैरह जो जितने भी मंत्री थे, इन्होंने 2 सितंबर 1946 को अपने अपने पद की शपथ ग्रहण की और इस तरह से जो है Cabinet Mission जो है लगभग सक्सेस ही रहा। मतलब जिस काम के लिए आया था उसने लगभग 97% जो उसे पूरा कर लिया था। सो गाइस, ये था हमारा Cabinet Mission 1946। सो इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।